जय करवा चौथ माता की। भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज के दिन मिलेगा कई राशियों को पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद। आज मैं आपको कुछ भाग्यशाली राशियों के बारे में जानकारी दूँगा और साथ ही बहुत अच्छे उपाय बताने वाला हूँ। ये उपाय आपको करने हैं। आज का दिन बहुत ही बड़ा दिन कहा गया है। काफ़ी सालों के बाद में बहुत ही अच्छा योग बन रहा है। अगर आज के दिन आपने ये उपाय कर लिए तो जीवन में आपको कभी कोई कष्ट नहीं होगा। दोस्तों, काफ़ी सालों के बाद में बना है करवा चौथ पर महादुर्लभ संयोग। कहते हैं कि साल में अगर ऐसे योग बनते हैं तो उस दिन चाहे कुछ भी हो जाए, लेकिन आपको उपाय ज़रूर करने चाहिए। काफ़ी सालों के बाद में ऐसे योग बनते हैं, अगर आपने इस दिन उपाय कर लिए तो आपकी किस्मत बदलने से कोई नहीं रोक सकता। पुत्र प्राप्ति नहीं हो पा रही है, धन प्राप्ति नहीं हो पा रही है, व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है, हर प्रकार के कार्यों में अड़चने आ रही हैं, जॉब अच्छी नहीं है, तो आपको करवा चौथ के दिन यह उपाय ज़रूर करने चाहिए। करवा चौथ के ये उपाय बेहद ही चमत्कारी हैं, प्रभावशाली हैं। करवा चौथ का व्रत सुहागिन महिलाओं का सबसे बड़ा व्रत होता है। सुहागिन महिलाएँ पति की लंबी आयु के लिए, घर में सुख और समृद्धि के लिए, सौभाग्य प्राप्ति के लिए, पुत्र प्राप्ति के लिए करवा चौथ का व्रत रखती हैं। चौथ माता और भगवान गणेश जी प्रसन्न होकर के मनवांछित फल प्रदान करते हैं। महीने में जब भी गणेश चतुर्थी आती है तो हम विशेष रूप से भगवान गणेश जी की पूजा करते हैं, लेकिन कार्तिक कृष्ण गणेश चतुर्थी को करवा चौथ का व्रत रखा जाता है। सबसे पहले तो पति पत्नी भगवान गणेश जी को दुर्वादल अर्पण करें, फिर एक पीला जनेऊ भगवान गणेश जी को पहनाएँ। भगवान गणेश जी के सामने थोड़े से चावल अर्पण कर दें। भगवान गणेश जी के सामने आप दीपक जलाएँ। भगवान गणेश जी के सामने दो केले के फल नारियल रखें। भगवान गणेश जी के सामने दीपक जला के उसमें दो लौंग डाल दें। अब भगवान गणेश जी के सामने बैठ करके अपनी प्रार्थना बोलें, ओम गंगणपति नमः, 108 बार बोलें। ऐसा करने से भगवान गणेश जी मनवांछित फल प्रदान करते हैं और व्यक्ति की सभी मनोकामनाएँ पूरी हो जाती हैं। किसी भी प्रकार की कोई परेशानी है, कार्य पूरे नहीं हो पा रहे हैं, तो आज का दिन आपके लिए बेहद ही शुभ रहने वाला है। अगर आज के दिन आपने उपाय कर लिया तो आपकी मनोकामना पूरी होने से कोई नहीं रोक सकता। दूसरा उपाय, इस दिन माता लक्ष्मी के सामने आपको दीपक जलाना है और माता लक्ष्मी के सामने पाँच पीली कौड़ी, पाँच कमलगट्टे रख देने हैं। जिनको संतान का सुख नहीं मिल पा रहा है, पुत्र का सुख नहीं मिल पा रहा है, वो महिलाएँ पीली कौड़ी अपनी कमर में जरूर बांधे इसमें से एक लेकर के। व्यापार अच्छा नहीं चल रहा है तो व्यापार स्थल पर ये पीली कौड़ी रख दें। साथ ही आपका जॉब अच्छा नहीं है, जॉब में प्रमोशन नहीं मिल पा रहा है, जॉब में अड़चने आ रही हैं, तो महिलाओं को या पुरुषों को एक पीली कौड़ी, एक कमलगट्टा हमेशा अपनी साथ रखना है। फिर देखना जॉब में कितनी जल्दी तरक्की मिलती है। माता लक्ष्मी के सामने ये चीज़ें रख करके श्री माँ लक्ष्मी नमा मंत्र का जाप करें और माता के सामने तेल का दीपक जलाएँ। फिर देखना कितनी जल्दी धन आता है और मनोकामना पूरी होती है। इस दिन महिलाओं को श्रृंगार का विशेष रूप से ध्यान रखना चाहिए, खासकर सिंदूर का। माता पार्वती के सामने सिंदूर ज़रूर रखना चाहिए और उसमें से थोड़ा सा सिंदूर माता पार्वती को लगाएँ। उंगलियों में बचा हुआ सिंदूर वापस डिब्बी में डाल लें। अब इस सिंदूर को सूखा वाला सिंदूर यूज़ करना है, पेंसिल वाला नहीं। और ये सिंदूर ला करके अपने पति के हाथ में दे दें और अपनी मांग भरवाएँ। इससे करवा चौथ माता प्रसन्न हो जाती हैं और मनवांछित फल प्रदान करती हैं। अगला उपाय है गौ माता का। कहते हैं कि कोई भी बड़ा पर्व आए, वैसे तो प्रतिदिन गौ माता की पूजा करनी चाहिए, लेकिन कोई भी बड़ा पर्व आए तो गौ माता का पूजन ज़रूर करना चाहिए। जो व्यक्ति गौ माता का पूजन करते हैं, उन्हें कभी कोई कष्ट नहीं होता। गौ माता की पूजा करने से व्यक्ति धनवान हो जाता है, पुत्रवान हो जाता है। इस दिन थोड़ी सी भीगी हुई चने की दाल, ये हरी मूंग की दाल, हरी दुर्वा, थोड़ा सा गुड़ और पालक, ऐसी चीज़ें ले जा कर के गौ माता को खिला दें। गौ माता के शरीर पर हाथ फेरें और उनकी जिब्या अपनी हस्तरेखाओं पर घुमाएँ। ऐसा करने से गौ माता का आशीर्वाद प्राप्त होता है। कहते हैं कि गौ माता की जिब्या में अग्नि का वास है। अगर जिब्या हाथों पर फिरती है तो अशुभ रेखाएँ दूर हो जाती हैं। संतान का सुख जिनको नहीं मिल पा रहा है वो गौ माता को एक वस्त्र उड़ा दें, इससे संतान प्राप्ति हो जाती है। अगला उपाय, पीपल वृक्ष का। इस दिन पीपल वृक्ष की पूजा का बड़ा महत्व होता है। पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके आपको वहाँ पर सात परिक्रमा देनी है। सात परिक्रमा देते समय आप पीपल देव से प्रार्थना करेंगे कि हे वृक्षराज, हमारी प्रत्येक कार्य में रुकावटें आ रही हैं, हमारी सारी रुकावटें दूर हों। कहते हैं कि इस दिन स्वयं चौथ माता भगवान गणेश और माता लक्ष्मी का इसमें वास होता है। अगर आप इस प्रकार से प्रार्थना करते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। अगला उपाय है तुलसी माता की पूजा। कार्तिक के महीने में तुलसी माता की पूजा का बड़ा महत्व है। उसमें भी करवा चौथ का जो दिन होता है, यह बड़ा ही पवित्र दिन होता है। इस दिन जो व्यक्ति तुलसी माता की पूजा करते हैं, स्त्री पुरुष सभी, उनके घर में साक्षात माता लक्ष्मी का वास होता है। घर में सुख और समृद्धि रहती है। काफ़ी सालों के बाद में बहुत ही अच्छा योग बना है। तुलसी माता के सामने दीपक जलाएँ चौमुखी, उसमें दो लौंग डालें, तुलसी गमले में थोड़ी सी हल्दी चावल, एक पीली कौड़ी डालें और तुलसी माता से धन प्राप्ति के लिए प्रार्थना करें। जो लक्ष्मी माता के सामने आपने कौड़ी रखी थी, उन्हीं में इनको सम्मिलित कर दें। अगर आप ऐसा करते हैं तो बहुत बड़ा लाभ आपको मिलेगा। आपकी मनोकामना पूरी होने से कोई नहीं रोक सकता। अब बात करते हैं भाग्यशाली राशियों की। लेकिन महिलाओं को कुछ बातों का ध्यान रखना है। इस दिन लड़ाई झगड़ा किसी से ना करें।
साथ ही प्रतिदिन आप कार्तिक मास में भगवान विष्णु का पूजन करें और आज के दिन करवा चौथ के दिन श्री गणेशाय नमः मंत्र का ज़्यादा से ज़्यादा जाप करें। भगवान गणेश जी के सामने रखा हुआ केले का प्रसाद शाम को चंद्रमा को अर्घ देने के बाद में खाएं। साथ ही आप कथा जब सुने उस समय भी केले का फल रख के कथा सुने और फिर उसे खाएं, इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। सबसे पहली जो भाग्यशाली राशि है वह है मेष राशि। मेष राशि की अगर हम बात करें, मेष राशि वालों को बड़ा लाभ मिलने वाला है। मेष राशि भाग्यशाली राशियों में से है। मेष राशि वालों को धन का लाभ है, संतान का लाभ है, उनकी हर मनोकामना पूरी होगी। अगली राशि है मिथुन राशि, बहुत ही भाग्यशाली रहने वाली है। उसके बाद में है कर्क राशि, उसके बाद है आपकी सिंह राशि, फिर कन्या राशि, उसके बाद वृश्चिक राशि, धनु राशि, मकर राशि, कुंभ राशि। ये राशियां हैं जो बहुत ज़्यादा भाग्यशाली रहने वाली हैं। इनका योग बहुत ही अच्छा है। इस दिन करवा चौथ के दिन आप जब कथा सुन रहे हो तो चौथ माता से अपनी इच्छा आपको जरूर बोलनी है और उसके बाद जब आप अर्घ दे लें, अर्घ देने के बाद में आप चौथ माता के सामने रखा हुआ फल अपनी झोली में जरूर डरवाएं, फल नारियल, और वह आपको जरूर खाना चाहिए। इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी, आपको लाभ मिलेगा, आपके जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर होंगी। मुझे उम्मीद है आपको यह जानकारी बहुत ही अच्छी लगी होगी। तो करवा चौथ से संबंधित संपूर्ण जानकारी मैंने आपको दी है। इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखें। काफ़ी सालों के बाद में बहुत ही अच्छा योग बना है। तो जो चीज़ें आपको खानी है वो भी मैंने बताई हैं, जो चीज़ें नहीं खानी है वो भी मैंने बताई हैं। इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे तो भगवान की कृपा से आपको बहुत बड़ा लाभ मिलेगा और आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। मुझे उम्मीद है आपको ये जानकारी बहुत अच्छी लगी। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें।